देखो प्रणोद क्या होता है, प्रणोद जिसको इंग्लिश में बोलते हैं thrust, ठीक है। अब देखो होता क्या है कि आपको पता है कि बल इस पे अगर हम क्या कर रहे हैं, इस पे हम ऐसे भी बल लगा सकते हैं, ऊपर से भी लगा सकते हैं, ठीक है, नीचे से भी लगा सकते हैं, या किसी भी प्रकार से लगा सकते हैं। लेकिन बल को अगर केवल और केवल कैसे लगाया जाए, ऐसे अभिलंबवत लगाया जाए, मतलब बिल्कुल सीधे ऐसे, ठीक। तो ये जो बल कार्य करेगा यही क्या कहलाता है, प्रणोद कहलाता है, ठीक है, या thrust कहते हैं। मतलब किसी पृष्ठ पर अभिलंबवत लगने वाले बल को ही क्या कहते हैं, thrust कहते हैं, ठीक। जैसे ये है, इसके सरफेस पे हम ऐसे अभिलंबवत बल लगाएँ तो ये क्या है, thrust है। ऐसे ऊपर लंबवत लगाएँ तो ये क्या है, thrust है। लेकिन अगर हम ऐसे लगा रहे हैं तो ये thrust नहीं है, क्योंकि ये तिरछा हो गया, ठीक। और तो समझ में आया। तो thrust क्या होता है, किसी वस्तु पर अभिलंबवत कार्य करने वाले बल को ही क्या कहते हैं, thrust कहते हैं, ठीक है, या प्रणोद कहते हैं। तो प्रणोद की यही परिभाषा हो गई, किसी वस्तु के पृष्ठ पर अभिलंबवत कार्य करने वाले बल को क्या कहते हैं, thrust कहते हैं। अब देखो इसके बाद बात आती है दाब की, कि दाब क्या होता है, प्रेशर क्या है। देखो दाब बराबर होता है प्रणोद बटे क्षेत्रफल, या इसकी परिभाषा हम लोग फार्मूले में क्या लिख सकते हैं प्रणोद की, प्रणोद की जगह हम लोग लिख सकते हैं प्रेशर या दाब बराबर, प्रणोद की जगह लिख सकते हैं पृष्ठ पर अभिलंबवत लगने वाला बल, और नीचे क्या हो जाएगा, पृष्ठ का क्षेत्रफल। तो सबसे पहले तो आपको परिभाषा प्रणोद की समझ में आई कि प्रणोद क्या होता है, किसी पृष्ठ पर अभिलंबवत कार्य करने वाले बल को क्या कहते हैं, प्रणोद कहते हैं। दाब क्या होता है कि किसी पृष्ठ पर यह प्रणोद बटे क्षेत्रफल होता है। तो अगर यहाँ से हम लोग परिभाषा बताएं बनाएं तो अगर हम क्षेत्रफल को एक मान लें, एक का मतलब क्या होता है, एकांक, एक मीटर स्क्वायर, एकांक हो गया। तो जब एकांक हो जाएगा तो ये दाब बराबर किसके हो जाएगा, नीचे एक रखेंगे तो एक का प्रणोद में भाग देंगे तो ये दाब बराबर किसके हो जाएगा, प्रणोद के।
और अगर यहाँ से हम लोग क्षेत्रफल, तो एक तो परिभाषा यहाँ से आ गई क्या कि किसी पृष्ठ के एकांक क्षेत्रफल में, क्षेत्रफल कितना एक, तो एकांक हो गया, तो किसी पृष्ठ के एकांक क्षेत्रफल में कार्य करने वाले प्रणोद को ही क्या कहते हैं, दाब कहते हैं, या thrust को ही दाब कहते हैं। यहाँ से अगर परिभाषा बनाओगे तो अगर ये पृष्ठ क्षेत्रफल आपने एक कर दिया तो दाब बराबर क्या होगा, पृष्ठ पर अभिलंबवत लगने वाला बल। तो इसके हिसाब से अगर बनाएंगे तो दाब बराबर होगा पृष्ठ पर अभिलंबवत कार्य करने वाला बल या लगने वाला बल। तो इसके हिसाब से अगर परिभाषा दें तो क्या होगा कि क्षेत्रफल क्या था, पृष्ठ क्षेत्रफल एकांक था, तो किसी एकांक पृष्ठ क्षेत्रफल पर अभिलंबवत कार्य करने वाले बल को ही क्या कहते हैं, दाब कहते हैं। ठीक, तो परिभाषा क्या हुई, एक तो परिभाषा यहाँ से हुई कि एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले प्रणोद को ही दाब कहते हैं, और प्रणोद ही होता क्या है कि पृष्ठ पर अभिलंबवत कार्य करने वाला बल, उसी को बोलते हैं प्रणोद। तो प्रणोद की जगह पर ये लिख सकते हैं पृष्ठ पर अभिलंबवत कार्य करने वाला बल ही क्या कहलाता है, दाब कहलाता है, एकांक पृष्ठ क्षेत्रफल पर। ठीक, तो ये बात हो गई किसकी, प्रणोद की और दाब की। अब देखो आपको ये पता है कि जैसे कोई कील ठोकी जाती है दीवार में तो उसका जो कील का जो प-, नुक-, सिरा होता है, आगे का सिरा जिसको गाड़ा जाता है, वो कैसा होता है, नुकीला होता है। अब ये समझो नुकीला क्यों होता है, क्योंकि दाब बराबर होता है, दाब बराबर आपने पढ़ा अभिलंबवत कार्य करने वाला बल और बटे क्षेत्रफल, शॉर्ट में लिख रहे हैं। इसका मतलब है दाब को लिखते किससे हैं, पी से। ठीक है, दाब को किससे लिखते हैं, पी से लिखते हैं। और इसका जो मात्रक होता है वो क्या होता है, पास्कल होता है। इसका देखो समझ लो मात्रक दाब का, तो दाब का मात्रक, तो दाब का जो मात्रक होगा क्या होगा, ऊपर बल का मात्रक, नीचे क्षेत्रफल का मात्रक। और बल का मात्रक क्या होता है, न्यूटन होता है। और क्षेत्रफल का क्या होता है, मीटर स्क्वायर होता है। तो इसका एक मात्रक तो आ गया न्यूटन मीटर स्क्वायर, और दूसरा इसका मात्रक हो जाए तो होता है, वो होता है पास्कल। ठीक है, और एक पास्कल बराबर बेटा होता है, एक पास्कल बराबर होता है एक न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर।
आपसे अगर कहते हैं दाब का एसआई मात्रक बताइए तो क्या बताएंगे? पास्कल बताएंगे, और ये भी वैसे ही है एसआई मात्रक ही। ठीक, तो दाब बराबर होता है, दाब का मात्रक होता है न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर अथवा पास्कल। इसे किससे लिखते हैं, पी डिनोट करते हैं या प्रदर्शित करते हैं दाब को? पी से प्रदर्शित करते हैं। ठीक, अब देखो हम आपको कुछ समझा रहे थे, समझा ये रहे थे कि जैसे दाब बराबर है बल अपॉन क्षेत्रफल, तो ये जो दाब होता है वो पी, इसको लिखते हैं एफ से और इसको लिखते हैं ए से, तो इसके क्या है, प्रोपोर्शनल टू है, ठीक है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मतलब अनुक्रमानुपाती है, और इसके क्या है, व्युत्क्रमानुपाती है। अनुक्रमानुपाती और व्युत्क्रमानुपाती पीछे समझा चुके हैं पीछे लेक्चरों में कि अनुक्रमानुपाती का मतलब होता है ये फोर्स बढ़ेगा तो प्रेशर भी बढ़ेगा, और ये अगर घटेगा तो प्रेशर क्या होगा, बढ़ेगा। ये जितना घटेगा उतना ही प्रेशर कम होगा। इसमें उल्टा होगा, ये बटे में जो है उसके उल्टा होगा, क्षेत्रफल बढ़ रहा है तो ये दाब घट रहा है, क्षेत्रफल घट रहा है तो दाब बढ़ रहा है, लेकिन इसके समान होगा। अगर फोर्स बढ़ रहा है तो दाब भी बढ़ेगा, अगर क्षेत्र, अ, फोर्स कम हो रहा है तो दाब भी कम होगा। ठीक, जैसे इस पे अगर हम ऐसे इसको नीचे करें, ये डस्टर है, इस पे हम हल्का बल लगाएं दाब भी कम लगेगा, लेकिन इसको हम ज़्यादा बल लगा दें तो क्या होगा, फोर्स बढ़ा तो क्या होगा, ज़्यादा बढ़ेगा। दूसरा क्षेत्रफल वाला एग्जाम्पल समझाएं कि जब क्षेत्रफल बढ़ेगा तो दाब कैसे कम होगा। आपको पता है कि अगर हम इसको इतना मोटा है, इससे हम दाब यहाँ पे लगाएं तो यहाँ पे इसको प्रेशर कम लगेगा, लेकिन यही हम कील ले लें जिसका ये ज़्यादा नोकीन हो, नोकीली हो, मतलब उसका क्षेत्रफल कम हो, और उससे हम दाब लगाएं तो यहाँ पे दाब क्या लगेगा, ज़्यादा लगेगा। ठीक है, इसी प्रकार क्या होता है, जब दीवार में गाड़ने वाली जो कील होती है उसका जो आगे का सिरा होता है वो नुकीला होता है। नुकीला होने से क्या होता है कि उसका जो क्षेत्रफल होता है कम होता है, और क्षेत्रफल कम होने के कारण क्या होगा, हमें कम बल की आवश्यकता होती है, ठीक है, उसको गाड़ने के लिए। जैसे आपको पता है कि जो रेगिस्तान होता है, रेगिस्तान में नॉर्मल जानवरों की अपेक्षा जो ऊँट होते हैं उनको पालना आसान होता है या उनको वहाँ पे जीवन यापन करना आसान होता है। ऐसा क्यों होता है? देखो ऊँट के जो पैर होते हैं वो क्या होते हैं, काफ़ी चौड़े होते हैं, और काफ़ी चौड़े होने का मतलब उनका क्षेत्रफल क्या होता है, काफ़ी अधिक होता है। और क्षेत्रफल अधिक होने के कारण कि वो क्या करते हैं, रेत में कम दाब लगाते हैं। क्षेत्रफल अधिक, दाब क्या होगा, कम लगेगा। जब दाब कम लगेगा तो उनके पैर क्या होंगे, कम दबेंगे। अभी जैसे बताया कील का जब क्षेत्रफल अगर अधिक हो, ठीक है, कील नुकीली ना हो, उसका क्षेत्रफल अधिक हो, तो जब हम बल, बल लगाएंगे तो उसमें दाब कम लगेगा और आसानी से वो नहीं गड़ेगी। लेकिन क्षेत्रफल कम हो जाए, नुकीली हो, तो क्या होगा, हमें कम बल लगाकर ही पर्याप्त दाब, मतलब दाब ज़्यादा लग जाएगा और आसानी से वो गड़ जाएगी।
देखो आपने देखा होगा कि जब जैसे द्रव में कोई वस्तु डुबोई जाती है, ठीक है, जैसे आप ये डस्टर ले लो या कोई और वस्तु ले लो और द्रव में डालें, तो द्रव में जब डुबोते हैं तो ऐसे क्या लगता है कि नीचे से ऊपर की ओर कोई बल लग रहा है, ठीक है। तो होता क्या है कि मतलब द्रव क्या करता है, उस वस्तु पर नीचे से ऊपर की ओर बल लगाता है। तो द्रव द्वारा जो ये बल कार्य करता है, इस बल को क्या बोलते हैं, उत्प्लावन बल बोलते हैं, ठीक है। बात समझ में आई। होता क्या है कि जब हम किसी वस्तु को द्रव में डुबोते हैं तो द्रव क्या करता है, उस वस्तु में ऊपर की ओर एक बल लगाता है। इस बल को ये क्या बोलते हैं, उत्प्लावन बल बोलते हैं। और यह प्रक्रिया क्या कहलाती है, उत्प्लावकता कहलाती है। क्या कहलाती है, उप उत्प्लावकता, ठीक है, उत्प्लावकता। और इस बल को क्या बोलते हैं, उत्प्लावन बल बोलते हैं, ठीक है। फिर से एक बार समझ लो कि जब किसी वस्तु को हम द्रव में डुबोते हैं तो द्रव द्वारा उस वस्तु पर कार्य करने वाले बल को ही उत्प्लावन बल बोलते हैं। और यह प्रक्रिया क्या कहलाती है, उत्प्लावकता कहलाती है। ये हो गया आपका उत्प्लावन बल। अब देखो उत्प्लावन बल का फार्मूला देख लीजिए। उत्प्लावन बल का जो फार्मूला होता है, तो देखो उत्प्लावन बल का फार्मूला होता है, उत्प्लावन बल बराबर होता है वस्तु का वायु में भार और माइनस वस्तु का द्रव में भार। ये होता है उत्प्लावन बल का फार्मूला। देखो समझो वस्तु का घनत्व क्या होता है। वस्तु का जो घनत्व होता है, घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन, द्रव्यमान अपॉन आयतन। अब देखो क्या किया जाए यदि हम आयतन को एक मान लें, माना आयतन जो है इसको हमने मान लिया आयतन V बराबर एक मीटर क्यूब, क्योंकि आयतन का फार्मूला होता है मीटर क्यूब। तो जब आयतन बराबर इतना मान लिया तो जो घनत्व होगा वो घनत्व बराबर हो जाएगा द्रव्यमान, और नीचे दे रहा है आयतन, आयतन की जगह एक रखेंगे तो एक का जब इसमें द्रव्यमान में भाग देंगे तो क्या आएगा, द्रव्यमान आएगा। एक का मतलब होता है आपको बता चुके एकांक, ठीक है। तो किसी वस्तु के एकांक आयतन में उपस्थित द्रव्यमान को उस वस्तु का क्या कहते हैं, घनत्व कहते हैं, ठीक है। परिभाषा क्लियर हुई। क्या होता है, किसी वस्तु के एकांक आयतन में उपस्थित द्रव्यमान को वस्तु का घनत्व कहते हैं। बात करें घनत्व की मात्रा की तो इसको नॉर्मली डी से लिखते हैं घनत्व को, घनत्व को डी से डिनोट करते हैं या प्रदर्शित करते हैं। और डी का मतलब क्या होता है इंग्लिश में, डेंसिटी।
ठीक है, डी से निरूपित करते हैं। और घनत्व बराबर जो होता है वो होता है द्रव्यमान बटे आयतन। तो यहाँ से अगर आप मात्रक लेंगे द्रव्यमान अपॉन आयतन, तो द्रव्यमान का मात्रक होता है किलोग्राम और आयतन का होता है मीटर क्यूब। तो इसका जो मात्रक होता है वो क्या होता है, किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब। ये हो गया। तो फिर से एक बार समझ लीजिए, वस्तु का घनत्व का फार्मूला ये होता है। इस फार्मूले से आपको ने परिभाषा बनाई, कैसे बनाई, आयतन को आपने एक किया, एक मीटर क्यूब, तो आयतन बराबर क्या हो गया, सॉरी, तो आयतन बराबर एक लिया तो घनत्व बराबर किसके हो गया, द्रव्यमान की। यहाँ पे एक रखेंगे, एक रखा, एक का द्रव्यमान में भाग दिया, क्या आ जाएगा, द्रव्यमान। तो घनत्व बराबर हुआ द्रव्यमान के, ठीक है। घनत्व बराबर जब द्रव्यमान के हुआ तो घनत्व बराबर क्या होता है, तो एकांक आयतन में उपस्थित द्रव्यमान को ही क्या कहते हैं, घनत्व कहते हैं। घनत्व की अगर हम बात करें किसके मात्रक की, तो द्रव्यमान का मात्रक होता है किलोग्राम और आयतन का होता है मीटर क्यूब। तो घनत्व का मात्रक क्या आ गया, किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब। बात समझ में आई? देखो अब समझो आर्किमिडीज का सिद्धांत। आर्किमिडीज का सिद्धांत क्या होता है, तो अभी आपको हमने बताया था जब उत्प्लावन बल बताया था कि जब किसी वस्तु को हम लोग द्रव में डुबोते हैं तो वो क्या करता है कि द्रव उस वस्तु पर क्या करता है, नीचे से ऊपर की ओर बल लगाता है। इस बल को उत्प्लावन बल बोलते हैं। आर्किमिडीज ने एक अपने एक सिद्धांत दिया और उसमें बताया कि इस वस्तु पर जो द्रव द्वारा लगाया गया जो बल होता है वो इस वस्तु द्वारा हटाए गए द्रव के बराबर होता है। जितना वो द्रव हटाएगा उतना इस पर बल लगेगा। बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो फिर से समझो, आर्किमिडीज के सिद्धांत के अनुसार क्या होगा, किसी वस्तु द्रव द्वारा किसी वस्तु पर जो बल कार्य करता है वह उस वस्तु द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर होता है। इसे ही क्या कहते हैं, आर्किमिडीज का सिद्धांत कहते हैं। अब जैसे आर्किमिडीज के सिद्धांत के की बात करें तो जैसे आपने देखा होगा कि अगर हम लोग एक कील डाल दें, लोहे की कील डाल दें जल में तो वो डूब जाती है, जबकि बड़ा सा जो जहाज़ होता है वो नहीं डूबता, वो तैरता रहता है। तो ऐसा क्यों होता है कि जो जहाज़ होता है उसको इस शेप का बनाया जाता है कि उसके द्वारा हटाए गए जो दल, देखो कोई वस्तु तैर कब कब सकती है, जल में या द्रव में तैर कब सकती है, जब उसका जो भार हो वो क्या होना चाहिए, उसके द्वारा हटाए गए, केवल समझना है, नोट नहीं करना, हटाए गए द्रव के द्रव का भार, हटाए गए द्रव के भार से क्या हो, उसका भार कम हो, समझ रहे हैं। तो जो जहाज होता है पानी का या जो नाव होती है उसको इस शेप से बनाया जाता है कि उसका जो भार होता है जितना वो द्रव हटाती है उससे क्या रहता है, कम रहता है, तो आसानी से वो तैरती रहती है। जबकि कील जो होती है वो कील को क्या होता है, उसका वेट ज़्यादा होता है, भार ज़्यादा होता है, जबकि उसके द्वारा हटाए गए द्रव का भार क्या होता है, बहुत ही कम होता है, और जिस कारण क्या होता है कि वो कील क्या होती है, डूब जाती है। बात समझ रहे हैं ना। जैसे पानी वाले जहाज ये सब इसी पर आधारित है कि इनको बहुत बड़े शेप में बनाया जाता है, खोखला प्रकार का, अर्थात खोखला होने के कारण इनका क्या होता है, भार होता है कम, लेकिन क्षेत्रफल इनका एरिया बड़े होने के कारण क्या होते हैं, ये पल जल को क्या होते हैं, जल को बहुत ज़्यादा हटाते हैं। तो जिसके कारण क्या होता है कि जल इनके द्वारा हटाए गए द्रव का जो भार होता है वो इनके भार से क्या होता है, अधिक होता है, और जिस कारण ये आसानी से पानी में तैरते रहते हैं। इस प्रकार आर्किमिडीज का आपको सिद्धांत समझ में आया। आर्किमिडीज की जो सिद्धांत के अनुप्रयोग हैं, ठीक है, कुछ उपयोग होते हैं वो आपको स्क्रीन में दिए गए हैं, वीडियो को रोक के वो नोट कर सकते हैं। अब देखो अगली हेडिंग देखिए, आपेक्षित घनत्व क्या होता है। देखो आपेक्षित घनत्व जो होता है, तो आपेक्षित घनत्व बराबर जो फार्मूला होता है वो बराबर होता है वस्तु का घनत्व, घनत्व आपको समझा ही दिया क्या होता है, वस्तु का घनत्व और अपॉन द्रव का घनत्व या जल का घनत्व। तो इससे अगर परिभाषा बनाएं आपेक्षित घनत्व की, तो किसी वस्तु के घनत्व तथा जल के घनत्व के अनुपात को, ये क्या है अनुपात, तो किसी वस्तु के घनत्व तथा जल के घनत्व के अनुपात को ही क्या बोलते हैं, आपेक्षित घनत्व कहते हैं। अब ये अनुपात है सेम राशियों का, ये भी घनत्व ये भी घनत्व, तो घनत्व का मात्रक मीटर किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब और इसका भी मात्रक किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब, ठीक है। तो किलोग्राम प्रति मीटर जैसे इसका मात्रक लिखेंगे तो इसका मात्रक भी होगा किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब और इसका भी मात्रक होगा किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब, तो ये क्या होंगे, कट जाएंगे। तो आपेक्षित घनत्व का क्या होगा, कोई भी मात्रक नहीं होता। क्लियर हुई परिभाषा। तो आपेक्षित घनत्व क्या होता है, वस्तु का घनत्व तथा जल के घनत्व के अनुपात को आपेक्षित घनत्व कहते हैं, ठीक है। और इसका कोई मात्रक नहीं होता क्योंकि ये दो एक समान राशियों का अनुपात है, इसलिए इसका कोई मात्रक नहीं होता।